हेल्थ रिलेटेड वो तमाम प्रॉब्लम्स जिनके बारे में पूछने से आप झिझकते हैं। मैं डॉक्टर धरती आपकी इन्हीं समस्याओं को लेकर आपको मिलाऊंगी स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स और सब्जेक्ट एक्सपर्ट से वो तमाम सवाल जिनके जवाब आप तलाश कर रही हैं। तो देखते रहिए may I help you. Friends, आजकल दुनिया में 60 टू 70 परसेंट लोगों को digestion की problem होती है, एसिड रिफ्लक्स की problem होती है। तो एक्चुअली एसिड रिफ्लक्स होता क्या है, digestion की प्रॉब्लम्स क्यों होती है, कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती है digestion की वजह से और उसके सॉल्यूशंस क्या है, इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आज हम जानेंगे हमारे world famous gastroenterologist Dr Vipulroy Rathod से, जो कि है medical director the World Gastroenterology Institute के। Let's welcome him. Hello doctor, may I help you में आपका स्वागत है।
Hello, बहुत बहुत शुक्रिया।
सर, जैसे कि सबको पता है digestion की problem आजकल इतनी कॉमन है, हर दूसरे इंसान को हो जाती है। सर, एक्चुअली ये problem होती क्यों है?
जैसे आ, कोई भी खाना हम या एनी द्रव्य, कुछ भी खाना पीना जो भी होता है, उसका शरीर के अंदर प्रवेश द्वार डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, मतलब पाचन तंत्र।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो बाहर की जो कुछ भी इन्फ्लुएंसेस हैं, जैसे फूड है, ड्रिंक्स है, पानी है, जो पेट में अंदर जाता है और फिर वहाँ से प्रोसेस होके वो पूरे शरीर में शक्ति के रूप में आ, उसका स्टोरेज होता है और शक्ति के रूप में उसका खर्च होता है।
हम्म, हम्म।
इसीलिए डाइजेस्टिव सिस्टम कह, कहा जाता है कि सब रोगों का मूल डाइजेस्टिव सिस्टम है।
ओके।
तो अगर आपका पाचन तंत्र स्वस्थ है तो आपको ओवरऑल स्वास्थ्य मिलेगा।
ओके।
इसीलिए डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब पाचन तंत्र की स्वास्थ्य बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। और ये मेरे हमारे दर्शकों को भी मैं कहूँगा कि अगर digestion आप एकदम सही रखोगे तो आपको ना त्वचा के रोग आएंगे, ना बाकी के अवयवों के रोग, जैसे हार्ट के रोग हैं, फिर किडनी के रोग हैं, फिर आँख के रोग हैं।
हम्म।
अगर पाचन सही रहा तो सब सही रहेगा।
सर, फिर दिक्कत कहाँ आती है, क्यों होता है ये problem?
जैसे मैंने बताया कि ज़्यादातर प्रॉब्लम्स अभी हम देख रहे हैं वो अर्बन सेंटर्स में है, जैसे सिटीज़ हैं। अब हर कोई गांव के बंदे को भाग के शहर आना है, करियर के लिए, अपने पढ़ाई के लिए, बहुत सारे कारण हैं।
ओके। हम्म
तो हमने ये देखा है कि शहरी जीवन में लोगों के पास न खाने का वक्त है, न सोने का वक्त है। तो ये लाइफस्टाइल बहुत महत्वपूर्ण है।
ओके।
लाइफस्टाइल में जो गड़बड़ी हुई और उसके साथ बहुत सारे और फैक्टर्स भी हैं, जैसे हमारा वातावरण, प्रदूषण, वेहिकुलर पॉल्यूशन, कॉन्टेमिनेशन, जैसे कि खाने पीने में मिलावट,
हम्म
पेस्टिसाइड्स का उपयोग और प्रयोग सब्जियां और फल वगैरह में, नॉन वेजिटेरियन में भी हार्मोन्स वगैरह का जो प्रयोग हो रहा है आज इंडस्ट्री के अंदर, ये सब फैक्टर्स की वजह से हमारे डाइजेशन पे सीधा वार हुआ है।
हम्म ओह।
सो, अगर हम इतने सारे फैक्टर्स जो हमारे कंट्रोल में नहीं है और हमारा जीवन भी हमारे कंट्रोल में नहीं है इन टर्म्स ऑफ लाइफस्टाइल, तो ये असंभव है कि आप डाइजेस्टिव प्रॉब्लम से बच पाओगे।
हम्म
तो आपके हाथ में जहां कंट्रोल है, जैसे आपका लाइफस्टाइल, एक समय पे सोना, एक समय पे जागना, समय के अनुसार भोजन लेना, बाहर का खाना पीना अवॉइड करना, स्वच्छ और स्वस्थ आहार लेना, ये सब अगर आप नहीं करेंगे तो आपको पक्का डाइजेस्टिव प्रॉब्लम होगा।
ओके, तो ये कारणों को हमें, इससे हमें बचना ज़रूरी है।
बिल्कुल। और लोग आजकल बहुत बाहर खाते हैं। हर एक पेशेंट को पूछता हूँ पेट का प्रॉब्लम आता है, हाँ सर हफ्ते में तीन बार बाहर खाते हैं। मैं पूछता हूँ क्यों, आपके घर में खाना अच्छा नहीं बनता? मैं पूछता हूँ उनको। ये पूरा जो पीढ़ी है, ये कल्चरल शिफ्ट है ये देश में कि लोग अभी बाहर खाने ही पसंद करते हैं, क्योंकि घर में खाना बनाने का झंझट रहता है, उनको लगता है बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
हम्म
दूसरी बात, बहुत सारे लोग न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं जो दोनों हस्बैंड वाइफ फुल डे काम करते हैं एक परिवार को सपोर्ट करने के लिए, तो उसमें वक्त नहीं है ये सब चीज़ों के लिए।
करेक्ट।
तो ये सब फैक्टर्स हम हमें रखना है मन में, तब जाके हमें संपूर्ण पाचन संस्था का स्वास्थ्य मिलेगा।
सर, एसिडिटी सभी को हो जाती है आजकल। ये एसिड रिफ्लक्स यानी खाया खाया हुआ खाना ऊपर की तरफ आता है, ये क्यों होता है सर?
आ, थोड़ा कंट्रोवर्शियल लगेगा आपको शायद ये Interview में, पर हमारे देश में जैसे भ्रष्टाचार आम हो गया है, वैसे लोगों को लगता है कि एसिडिटी एक वे ऑफ लाइफ है।
Okay, they live with it. <laughs>
Yes, तो ऐसा नहीं है।
प्लीज ऐसे मत करिए। एसिडिटी एक ऐसा प्रॉब्लम है जो एक बहुत बड़ा बड़ी समस्या बन सकता है आपके जीवन में।
ओके.
इसकी एक शुरुआत है, एक सिम्टम है ये। तो आज हम एसिडिटी और रिफ्लक्स जो आपने स्पेसिफिकली जो पूछा वो क्यों हो रहा है, इसके मैंने जैसे बहुत सारे कारण बताए हैं। उसमें मेन कारण है बहुत सीवियर मेंटल स्ट्रेस। हमारे जीवन में आज सक्सेस की जो परिभाषा है वो हम डिसाइड नहीं कर रहे हैं, हमारा समाज डिसाइड कर रहा है।
ओके.
और वो प्रेशर के तहत लोग आके अपने आप को इतना पनिशमेंट करते हैं वर्क स्पेस में, घर में। कोई और ही आपके रोल मॉडल हैं, आपने आपकी सक्सेस की परिभाषा तय नहीं की है। और ये कारण की वजह से लोग इतना भागते हैं कि उसमें उनका स्वास्थ्य पीछे छूट जाता है।
Very true.
ये सामाजिक मैसेज मुझे आज देना है समाज को, क्योंकि मैं पिछले 25 साल में कम से कम 2 लाख मरीज देखे हैं मैंने। और हमारे भारत देश में आज भी एक बहुत मेजर कल्चरल प्रॉब्लम ये है कि स्वास्थ्य लास्ट प्रायोरिटी है इंडियंस के लिए। मैं शॉक हो गया जब एक पेशेंट मेरे सामने आया, उनके पिताजी है जिनको खुद को कोलोन कैंसर है, वो बैग लेके घूम रहे हैं कोलोस्टोमी का, और उनका सन को लेके मेरे पास आए, उनको कोलोन के सिम्टम्स थे।
ओके.
अब आज मैं दर्शकों को एक बातचीत बताना चाहता हूं कि ये कल्चरल शिफ्ट हमें जरूरी है देश में, कि हमें स्वास्थ्य को सबसे ऊपर रखना है प्रायोरिटी में। वो फादर मुझे मेरे सामने बोल रहे हैं कि मेरे लड़के का फर्स्ट प्रायोरिटी उसका शादी है, उसका हेल्थ नहीं है।
ओके,
तो ये बहुत बड़ा सामाजिक प्रॉब्लम है ये देश में, और ये आपको पहुंचाना है समाज तक।
very true.
तो मैंने उनके लड़के को पूछ बोला कि बेटा देखो, आज से आपका प्रायोरिटी होगा number one health, then the second priority your parents. ये हमें हमें बच्चों को सिखाना है।
तो सर, जैसे आपने एसिड रिफ्लक्स के बारे में बताया, सोशो इकोनॉमिकल फैक्टर सबसे बड़ा फैक्टर है जो ये प्रॉब्लम करता है। इसका सॉल्यूशन क्या है सर, इसे कैसे रोकथाम करें?
देखिए, सोशो इकोनॉमिक फैक्टर, स्ट्रेस, जीवन शैली, लाइफस्टाइल, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। पर उसके अलावा कुछ बैक्टीरिया जो ये प्रॉब्लम के लिए रिस्पॉन्सिबल भी है, जैसे एच पाइलोरी बैक्टीरिया है जो स्टमक में स्थित है।
ओके,
डॉक्टर ग्राहम को इसके बारे में आ, नोबेल पुरस्कार भी मिला, उन्होंने इसका इन्वेंशन किया कि एच पाइलोरी बैक्टीरिया की वजह से डिओडिनल अल्सर और स्टमक में अल्सर, जठर में अल्सर हो सकते हैं।
ओके।
उन्होंने प्रूव किया ये। तो ये बैक्टीरिया बहुत आम है सब भारतीयों के स्टमक के अंदर।
ठीक है।
अगर मैं कहूँ तो 90 परसेंट भारतीयों के स्टमक में ये एच पाइलोरी का बैक्टीरिया स्थित है आज। पर कुछ ही पेशेंटों में वो एक्टिव हो जाता है और वो अल्सर बनाता है, एसिडिटी बढ़ा देता है और सूजन आ जाती है जठर और छोटी आंत में। तो इसका हम निदान कैसे करें? पहले तो ये है सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर, बाकी का वो हमें सब क्लिनिकल हिस्ट्री में मिल गया है पेशेंट के द्वारा।
ओके। हम्म हम्म।
तो अभी ये एसिडिटी की वजह से अन्ननली, जठर और छोटी आंत में कितना डैमेज हुआ है और उसका और क्या कारण है वो जानने के लिए आज हमारे पास कोई भी पेशेंट आता है कि ये प्रॉब्लम है सर, हमें हमें क्या करना चाहिए, तो हम उनको सलाह देते हैं कि तीन चीज़ें करना है।
हम्म।
एक है खून की जांच, दूसरा है एक पेट की सोनोग्राफी जिससे हम लिवर, गॉल ब्लैडर और पैंक्रियास को देखते हैं। Because liver, gall bladder और पैंक्रियास की अगर कोई ऑर्गन में प्रॉब्लम है तो भी एसिडिटी के सिम्टम्स आते हैं, उसको हम डिस्पेप्सिया कहते हैं। तो वो हो गया सोनोग्राफी से। और एक हाई डेफिनेशन एंडोस्कोपी।
ओके।
तो हाई डेफिनेशन एंडोस्कोपी का एडवांटेज ये है कि आप छोटे से छोटा कैंसर या सूजन या इन्फेक्शन अगर अन्ननली, जठर, छोटी आंत में है तो उसका निदान कर सकते हैं।
ओके।
तो ये एंडोस्कोपी मैंडेटरी है। कोई भी पेशेंट जिसको एसिडिटी की शिकायत है, उन्होंने अपने फैमिली डॉक्टर से दवाई ली है पर उनसे उनको फर्क नहीं हुआ है, दवाई लेने के बाद वो दवाई जैसे ही बंद की उनको प्रॉब्लम शुरू हो गया, तो उनको ये जांच आवश्यक है, सोनोग्राफी, खून की जांच और एक endoscopy, and that too high definition endoscopy.
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर अर्ली कोई कैंसर है अन्ननली, जठर, छोटी आंत में, उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं और उसको ट्रीट भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म। सर, Digestion की इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हमारा डाइट कैसा होना चाहिए? क्या खाए हम कि ये होए ही ना हमें?
देखिए, पहली बात तो कि आज अगर विश्व में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो आने वाला है अगले 10-20 साल में भारत में भी, और वो है ओबेसिटी।
हम्म
उसका कारण है कि हमें ये देश जो है आ, अब ग्रो कर रहा है, हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, पर उसके साथ लोगों का खाने पीने का जो ढंग है वो भी बदल रहा है।
करेक्ट।
आज कौन से ऐसे देश है जहां ओबेसिटी सबसे बड़ा प्रॉब्लम है? Number one is America. America में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
ओके।
और अमेरिका का जो फूड और अमेरिका की जो लाइफस्टाइल जहां जहां विकसित देशों ने अपनाई है, वहां ओबेसिटी का प्रॉब्लम आया है।
मैं आज बहुत खुल के आपको सबको बता रहा हूँ कि भारत में अगले 20 साल के अंदर इतना बड़ा हेल्थ का समस्या होने वाला है जो हमने अभी तक उसकी तैयारी नहीं की है।
ओके।
तो ये इम्पोर्टेंट मैसेज मुझे लोगों तक पहुंचाना है कि आज से ही उसकी तैयारी हमें करनी पड़ेगी। खाने पीने में जैसे आपने बताया क्या ध्यान रखना है, अगर आप बाहर का खाते हैं, अगर वो बंद कर दो पहले, तो आपका 50 परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
ओके।
क्योंकि आप जो घर पे खाना खाते हो वहाँ आपका नियंत्रण है मिर्ची के ऊपर, तेल के ऊपर, मसालों के ऊपर।
Hmm.
तो उससे क्या होता है कि आप 50 परसेंट कंट्रोल वो आ गया और फिर आप एडजस्ट कर लोगे, और फिर अगर कोई सही डॉक्टर मिल गए, उनसे आपने इलाज करके एच पाइलोरी बैक्टीरिया का इलाज कर लिया, तो मोस्ट लाइकली वो पेशेंट क्योर हो सकता है।
Thank you so much sir, आपका कीमती समय आपने हमें दिया और एक बहुत वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की। Thank you so much. Thank you.
नमस्कार।
तो ये थे Dr Vipulroy Rathod, जिन्होंने आज हमें digestion की problem से बचने के सॉल्यूशंस बताए, उनके कारण बताए और किस तरह से हमारा डाइट रहना चाहिए, क्या-क्या हम खाएं, ये सारी चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन दी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी कोई भी मेडिकल रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो तो आप हमें help at the rate Careworld T V dot com पर लिख सकते हैं। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक आप Careworld टीवी देखते रहिए, क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है।
Like, share, subscribe for more such informative videos.